दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे कि अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश में सत्र 2022-23 के लिए Online Application Form कब भरा जाएगा, एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस कितनी रहेगी, फॉर्म कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, यहाँ पे available course, common entrance exam का पैटर्न और syllabus, entrance exam की तैयारी के लिए बेस्ट बुक्स और अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड कौन-कौन से कॉलेजेस हैं जहां पर आपको कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू एडमिशन मिलने वाला है। तो अगर आप भी इन सभी सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहें। दोस्तों, अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी एक गवर्नमेंट स्टेट यूनिवर्सिटी है जहां पर एमबीबीएस, डेंटल, नर्सिंग और पैरामेडिकल के कोर्स कराए जाते हैं। इन सभी कोर्सेज में एडमिशन के लिए यूनिवर्सिटी एक CET यानी कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट कराती है। कॉमन एंट्रेंस टेस्ट क्लियर करने के बाद ही आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। बता दें, ये यूनिवर्सिटी उत्तर प्रदेश स्टेट के कई इंस्टीट्यूट या कॉलेजेस को अफिलिएशन देती है। इन सभी Affiliated Colleges या इंस्टीट्यूट में भी कॉमन एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू ही एडमिशन मिलता है। अगर बात करें यहाँ पे फॉर्म कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, तो यहाँ पे बॉयज़ और गर्ल्स दोनों ही कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इस नए सत्र 2022-23 में एडमिशन के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इस मंथ के लास्ट में या फिर अगले महीने के फर्स्ट वीक से शुरू हो जाएगा, जिसका online registration Atal Bihari Vajpayee medical university के ऑफिशियल वेबसाइट पर ही किया जा सकेगा। दोस्तों, एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस, एंट्रेंस एग्ज़ाम का पैटर्न और syllabus, एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी के लिए मार्केट की बेस्ट बुक्स, इन सभी का कंप्लीट इंफॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से आपको मिल जाएगी। इसके साथ ही साथ अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड सभी कॉलेजेस की लिस्ट देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को ज़रूर चेक करें। वहाँ पे सभी Affiliated कॉलेज की लिस्ट डिस्ट्रिक्ट वाइज दी गई है। अगर वहाँ पे लिस्ट अवेलेबल ना हो तो कुछ दिन वेट कर लें, बहुत जल्दी वहाँ पे सभी Affiliated कॉलेज की लिस्ट अपडेट कर दी जाएगी। तो दोस्तों, इस यूनिवर्सिटी का फॉर्म अब आने ही वाला है, तो आप अपने सभी ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखें, जिससे फॉर्म फिल करते समय आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो फिलहाल आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं मिलता हूं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।